नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। राजद सुप्रीमो Lalu प्रसाद यादव कहीं भी रहे वो राजनीतिक दांव खेलते रहते हैं। ऐसे में चारा घोटाला और डोरंडा कोषागार के मामले में राजद सुप्रीमो Lalu प्रसाद यादव को दोषी करार दिया गया है, जिसके बाद वो रांची की जेल की चार दीवारियों में बंद है। रांची के रिम्स में उनका इलाज चल रहा है, लेकिन Bihar में हो रही राजनीति पर उनकी पैनी नजर है। जहां एक तरफ उन्होंने अपने दोनों बेटे यानी बड़े बेटे हसनपुर से विधायक तेज प्रताप यादव और छोटे बेटे यानी Bihar के वर्तमान नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव को एकजुट होने का दिशा निर्देश दिया है और कहा है कि दोनों को एकजुट होकर एक साथ राजनीति संभालनी है, पार्टी संभालनी है और विरोधियों को मौका नहीं देना है। तो वहीं दूसरे तरफ Bihar में होने वाले 24 सीटों पर Bihar विधान परिषद के चुनाव को लेकर राजद ने जहां 24 में से 21 उम्मीदवारों के नामों की घोषणा की, तो वहीं हम के राष्ट्रीय अध्यक्ष और Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री Jitan ram manjhi का पलटवार निकलकर सामने आया और उन्होंने राजद पर जोरदार हमला करते हुए यह कहा कि राजद के तरफ से सिर्फ स्वर्ण जातियों को टिकट दिया गया है, ऐसे में एक भी दलितों को जगह नहीं दी है, मुसलमानों के नाम पर भी राजद के तरफ से कुछ भी नहीं किया गया है। तो वहीं अब Bihar के राजनीति में Bhim Army की एंट्री हो चुकी है और आजाद समाज पार्टी और Bhim Army ने Lalu प्रसाद यादव और राजद पार्टी का समर्थन दिया है और Jitan ram manjhi को खुलकर जवाब भी दिया है। दरअसल आरजेडी सुप्रीमो Lalu यादव को डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस दशमलव तीन पांच करोड़ रुपए की अवैध निकासी के मामले में सीबीआई की विशेष अदालत ने दोषी करार दिया है। इसके बाद उन्हें होटवार जेल के बजाय स्वास्थ्य कारणों की वजह से रिम्स के पेइंग वार्ड में शिफ्ट किया गया है। कहा जाता है कि Lalu कहीं भी रहे, उनकी चिंता में उनकी पार्टी राष्ट्रीय जनता दल हमेशा शामिल रहती है। अब उन्होंने रिम्स से ही नया राजनीतिक दांव चल दिया है। Bihar में होने वाले एमएलसी चुनाव में आधे सीटों पर सवर्णों को टिकट देकर पूर्व सीएम Jitan ram manjhi के निशाने पर आए Lalu ने Bihar में Bhim Army की एंट्री करा दी है। आजाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और Bhim Army के संस्थापक chandrashekhar azad उर्फ रावण ने Lalu की सामाजिक न्याय की धारा को मजबूत करने की बात कही है और आरजेडी को समर्थन दिया है। रावण के समर्थन के ऐलान के साथ ही राजनीतिक गलियारों में चर्चा एक बार फिर से शुरू हो गई है। कहा जा रहा है कि समर्थन दो बातों की तरफ साफ संकेत है। पहली यह कि बची हुई सीट पर आरजेडी किसी दलित को उम्मीदवार बना सकती है और दूसरा यह कि Lalu की पैनी नजर दलितों के 16 प्रतिशत वोट बैंक पर है। इसका बड़ा फायदा आने वाले समय में आरजेडी को मिल सकता है और आरजेडी Bihar में और अधिक मजबूत हो सकती है। आजाद समाज पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष गौहर आजाद ने नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव से मुलाकात के बाद बताया कि रावण ने सांप्रदायिक ताकतों को रोकने के लिए विपक्ष को ताकतवर ताकतवर बनाने का संकल्प लिया है। बता दें कि आरजेडी ने 24 सीटों पर किसी दलित को अभी तक उम्मीदवार नहीं बनाया है। Bhim Army दलितों की हकमारी से जुड़े मुद्दे उठाने वाला संगठन है। आरजेडी को यह समर्थन ऐसे समय में दिया जा रहा है जब आरजेडी ने अब इक्कीस सीटों में 50 प्रतिशत टिकट सवर्णों को ही दिया है। यह सवाल हम पार्टी के प्रवक्ता Jitan ram manjhi के द्वारा भी उठाया गया था। मांझी ने कहा था कि ना कोई महिला ना कोई दलित, सिर्फ एक मुसलमान, वोट चाहिए सबका, लेकिन विकास सिर्फ मालदारों का, गरीबों की गजब पार्टी। मांझी के इस बयान के बाद आरजेडी ने समस्तीपुर से महिला रोमा भारती को उम्मीदवार बनाने की घोषणा की थी। बता दें कि आरजेडी ने एमएलसी चुनाव में अब तक पांच भूमिहारों, चार राजपूतों, एक ब्राह्मण, नौ यादवों, एक वैश्य और एक मुसलमान को उम्मीदवार बनाया है। मांझी के आरोप का जवाब Lalu यादव ने Bhim Army से मिले समर्थन से दिया है। Bhim Army के राष्ट्रीय अध्यक्ष chandrashekhar ravan ने Lalu प्रसाद के साथ चर्चा के बाद यह निर्णय लिया कि भविष्य में लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव में भी आजाद समाज पार्टी आरजेडी के साथ मिलकर काम करेगी। बहरहाल Bihar में दलितों का वोट बैंक 16 फीसदी के लगभग है। दलितों के वोट बैंक पर रामविलास पासवान की सबसे बड़ी पकड़ Bihar में रही। उनके निधन के बाद एलजेपी दो गुटों में बट गई है, चिराग गुट और पासवान गुट। दूसरी तरफ Jitan ram manjhi भी मुख्यमंत्री बनने के बाद दलितों के बड़े नेता के रूप में उभरे हैं। उनकी पार्टी हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा दलितों के सवाल पर राजनीति करती है। इन सब के बीच Bhim Army ने राजद के समर्थन देने की बात कर लोजपा और रालोजपा के साथ ही हम पार्टी को भी सख्ते में डाल दिया है। राजनीतिक कार्यकर्ता इसे Lalu प्रसाद और तेजस्वी यादव का बड़ा राजनीतिक दांव मान रहे हैं। माना यह जा रहा है कि इस चुनाव में तो Bhim Army का समर्थन का असर पड़ेगा ही। आने वाले लोकसभा या विधानसभा चुनाव में आरजेडी को बड़ा फायदा भी होगा। Lalu के पास यादवों के 16 फीसदी और मुसलमानों के 16 फीसदी वोट बैंक का बड़ा हिस्सा साथ है। अब दलितों के 16 फीसदी वोट बैंक पर भी राजद की नजर है। Bihar में होने वाले एमएलसी चुनाव को लेकर जब राजद की तरफ से 21 उम्मीदवारों के नामों की घोषणा की गई, तब हम पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री Jitan ram manjhi ने राजद पर सवाल उठाते हुए कहा कि आखिर ये गरीबों की कैसी गजब की पार्टी है जिसमें एक भी दलित उम्मीदवार नहीं दिए हैं। और अब इसका जवाब देते हुए राजद सुप्रीमो Lalu प्रसाद यादव और वर्तमान नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने एक बड़ा राजनीतिक दाव चला है और Bihar में Bhim Army की एंट्री हो चुकी है, जहां पर आजाद समाज पार्टी और भीम आर्मी ने राजद को लेकर अपना समर्थन जाहिर किया है और कहा है कि आने वाले विधानसभा या लोकसभा चुनाव में भी वो राजद का समर्थन करेंगे। और अब ऐसा देखा जा रहा है कि जहां एक तरफ 16 फीसदी वोट बैंक मुस्लिमों का राजद के पास है, 16 फीसदी वोट बैंक यादवों का भी राजद के पास है, तो वहीं अब इस ये एक बड़ी तस्वीर निकलकर सामने आ रही है जहां पर यह माना जा रहा है कि 16 प्रतिशत दलितों का वोट बैंक अब राजद अपने खेमे में लेने को तैयार है और इससे बाकी पार्टियां सख्ते में आ सकती है। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही। अन्य कई खबरों के लिए हमारे साथ मौजूद रहे News4Nation में। नमस्कार।